अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome आदाब डियर स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे कॉम्बिनेशन को, ठीक है। कॉम्बिनेशन क्या होती है, तो कॉम्बिनेशन से स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर। हमने परम्यूटेशन कंप्लीट कर ली, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग भी कंप्लीट हो गया हमारा, और आज हम पढ़ेंगे कॉम्बिनेशन को, ठीक है। कॉम्बिनेशन की अगर डेफिनेशन हम देखेंगे तो कॉम्बिनेशन क्या होती है, इट इज़ सिंपली एक अरेंजमेंट होता है, ये भी एलिमेंट्स का अरेंजमेंट होता है, ऑब्जेक्ट्स का अरेंजमेंट ही होता है, लेकिन इसमें थोड़ी सी डिफरेंस है। लास्ट टाइम जब हम परम्यूटेशन पढ़ रहे थे तो उस टाइम मैंने थोड़ी सी एक, तो एक हिंट दिया था आपको, भाई परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन में क्या फ़र्क है, ठीक, देयर इज स्लाइट डिफरेंस, ठीक है, बट वो जो स्लाइट डिफरेंस है that makes the difference between permutation and combination, ठीक है। Let us go to the example straightly, तो हम बाद में देखेंगे डेफिनेशन क्या होती है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे the a technique that determines the number of possible arrangements in a collection of items where order of selection does not matter. तो बोलता है ऑर्डर ऑफ सिलेक्शन, ऑर्डर का मतलब क्या हो गया भाई, ये इस तरह मैं समझाऊंगा आपको। <clears throat> यहाँ से मैंने देख लो, अब यहाँ से मैंने फोर लेटर्स दिया आपको, ये एक एग्जाम्पल है, इसकी मैंने परम्यूटेशन भी निकाल ली है और कॉम्बिनेशन भी निकाल ली है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से समझाएंगे हम कॉम्बिनेशन क्या होती है। अगर हमारे पास फोर लेटर्स अवेलेबल है, देखो फोर लेटर्स, ये ज़रूरी नहीं है मैं लेटर्स ले रहा हूँ, आप कुछ और भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम क्या करेंगे, हम कंबाइन करेंगे, हम दो दो की कॉम्बिनेशन लेंगे, दो दो की कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन में ऑर्डर मैटर नहीं होता है, but in case of permutation order matters, वो मैंने बोला है आपको, ठीक है। देखो अगर मैंने दो लेटर्स को, दो लेटर्स की कॉम्बिनेशन बनाई, दो दो लेटर्स की कॉम्बिनेशन, तो हम बना सकते एक कॉम्बिनेशन, एक लेटर। अगर हम दो दो लेटर्स की कॉम्बिनेशन करेंगे तो दो दो लेटर्स को सिलेक्ट करेंगे, तो अगर हम ढूंढेंगे कॉम्बिनेशन, पहले बात हो रही है कॉम्बिनेशन की, तो ये एक कॉम्बिनेशन हो गई, ठीक है। अगर हम ये लिखेंगे भाई, नहीं बी एंड ए लिखेंगे, तो ये और ये कॉम्बिनेशन सेम आ रही है। इन केस ऑफ कॉम्बिनेशन ये दोनों एक ही चीजें हैं, B and A B are same in case of combination, but in case of permutation they are different. क्यों? यहां पे लिख देख लो आप, यहां पे सिलेक्शन डज नॉट मैटर। आप पहले ए को सिलेक्ट कर लो भाई या बी को सिलेक्ट कर लो पहले, it doesn't matter, it hardly matter, ये मैटर नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन कॉम्बिनेशन में ये मैटर नहीं करेगा, लेकिन परम्यूटेशन में मैटर करता है। परम्यूटेशन में ऑर्डर मैटर करता है, आप पहले कौन ले रहे हो, दूसरा कौन, दूसरी पोजीशन किसको दे रहे हो, वो मैटर करता है। अगर आपने पहली पोजीशन ए को दी तो दूसरी पोजीशन बी को दी तो ए भी बन गया। अगर आपके आप दिमाग में ये आइडिया भाई पहले पोजीशन ए को देंगे, दूसरी पोजीशन, पहली पोजीशन बी को देंगे, दूसरी पोजीशन ए को, तो बी ए आएगा। तो ये दो डिफरेंट चीजें हैं इन केस ऑफ परम्यूटेशन।
अब क्वेश्चन ये अराइज हो सकता है भाई हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, हमें परम्यूटेशन निकालनी हो या कॉम्बिनेशन निकालनी हो, अनलेस अदरवाइज स्टेटेड। इसका मतलब ये हो गया, अगर आपके क्वेश्चन में ये दिया गया हो कि भाई परम्यूटेशन निकालनी है तो परम्यूटेशन निकालनी है आपको, अगर उसमें दिया गया है कॉम्बिनेशन निकालनी है तो कॉम्बिनेशन निकालेंगे आप, अगर कुछ नहीं दिया है तो क्या करेंगे आप। तो पहले उस टाइम आपको दिमाग का इस्तेमाल करना है, डेफिनेशन का इस्तेमाल करना है। आपको ये देखना भाई हमारी कॉम्बिनेशन में सिलेक्शन मैटर नहीं करती है, कौन किस चीज़ को कौन सी पोजीशन दे इस पे ये डिपेंड नहीं होता है, लेकिन परम्यूटेशन में डिपेंड होता है। तो इस टाइम आप उस टाइम आप डेफिनेशन का डेफिनेशन का इस्तेमाल करेंगे, आपको दिमाग में ये आइडिया आएगा भाई हमें क्या करना है, हमें परम्यूटेशन निकालनी है कॉम्बिनेशन। एक सिंपल सी मैं एग्जांपल दूंगा आपको, चलो ये <clears throat> मैं इस तरह एग्जांपल दूंगा, दो एग्जांपल दूंगा, उससे क्लियर हो जाएगी परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन भी, ठीक है। मान लो हमारे पास तीन प्लेयर्स हैं, ठीक है, अवेलेबल, बहुत सारे प्लेयर्स हैं लेकिन मैं मान लूंगा तीन प्लेयर्स हैं, ठीक है। एक का नाम है, एक का नाम है, मैं डिफरेंट नेम्स लूंगा, ठीक है। एक का नाम है राशिद, शॉर्ट में लिखेंगे आर ए एस। एक का नाम है तालिब, और दूस-, तीसरे का नाम लेंगे कुछ और, मान लो राजेश लेंगे, ठीक है, नहीं संदीप लेंगे, एस ए एन डी। तो ये आपके पास, ये शॉर्ट में लिखा मैंने, तो आपके पास तीन प्लेयर्स अवेलेबल है, ठीक है। अब आपको मैं बोल रहा हूं भाई, ये कॉम्बिनेशन की एक्सप्लेनेशन हो रही है, बात समझना, ठीक है, बी अटेंटिव। मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं आपसे भाई दो दो प्लेयर्स का टीम बनाओ, दो दो प्लेयर्स का टीम बनाओ। तो क्या करेंगे आप, आप में से कोई बोलेगा नहीं सर मैं रई, राशिद को लूंगा और तालिब को लूंगा, ठीक है। अगर किसी के दिमाग में ये आइडिया नहीं सर मैं पहले तालिब को लूंगा बाद में रईस को लूंगा, इससे क्या फ़र्क पड़ेगी, कुछ नहीं, टीम बना रहे हैं, ये एक टीम आ गई, क्या ये दूसरी टीम है, इसमें तालिब और राशिद है, इसमें राशिद और तालिब है, ये तो एक ही टीम आ गई ना। जब ये प्ले ग्राउंड में उतरेंगे, मान लो ये ज़रूरी कोई डिफरेंट काम हो या किस तरह का खेल हो जहाँ जहाँ दो प्लेयर्स लगेंगे, मान लो <clears throat> चलो हम दो दो प्लेयर्स का क्रिकेट टीम ही बनाते हैं, हमने ये टीम बनाया राशिद और तालिब का और तालिब और राशिद का, ये जब ये मैदान में उतरेंगे राशिद और तालिब, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब नेक्स्ट टाइम कोई और बंदा बोले नहीं सर पहले मैं तालिब को लूँगा बाद में राशिद को, जब ये मैदान में आएंगे तो ये दोनों ही होंगे ना, यहाँ भी यही दोनों होंगे, यहाँ भी यही दोनों होंगे। तो कहने का मतलब ये है चाहे राशिद या तालिब को सिलेक्ट कर लो या तालिब या राशिद को सिलेक्ट कर लो, पहले किसको सिलेक्ट कर लो, इट डजेंट मैटर्स, तो इससे ये टीम सेम ही बनेगी। तो यहाँ पे आपको ये ख्याल रखना है भाई हम कॉम्बिनेशन करनी पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि पहले आप राशिद को लेंगे या तालिब को, या तालिब को लेंगे या राशिद को, इट डजेंट मैटर, इससे टीम एक ही बनेगी। तो अब उस टाइम आपको ये दिमाग में रखना है सर हमें कॉम्बिनेशन निकालनी है, ठीक है।
इसी तरह एक कोई और लेगा सर तालिब और संदीप को लेंगे, ठीक है। अगर कोई किसके दिमाग में ये आइडिया चल रहा है नहीं संदीप और तालिब तो ये एक ही टीम आएगी, तो ये हम ले सकते हैं राशिद और संदीप को एक और टीम ये भी आएगी, राशिद और संदीप, संदीप और राशिद वो सेम यही टीम आएगी, तो तीन टीम्स आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको खुद दिमाग से सोचना है भाई हमें क्या करना है। अगर एग्जाम्पल में कुछ नहीं दिया हो, ठीक है, अगर प्रॉब्लम में कुछ नहीं दिया हो भाई सिलेक्शन करनी है, कॉम्बिनेशन करनी है, क्या करना है, कुछ नहीं, तो उस टाइम आपको डेफिनेशन का सहारा लेना है, उसमें देखना है का अगर रेपिटेशन सॉरी अगर ये जो ऑर्डर ऑफ सिलेक्शन पहले किसको चूज़ करेंगे, दूसरा किसको चूज़ करेंगे, अगर इस पर डिपेंड नहीं होगी आपकी सिलेक्शन तो उस टाइम उसको बोलते हैं कॉम्बिनेशन, ठीक है। अब मैं एक और एग्जाम्पल दूंगा जहाँ पर ये सिलेक्शन मैटर करती है, जहाँ पे ऑर्डर मैटर करता है, तो उस टाइम उसको मान लो मैंने वन टू थ्री तीन नंबर्स आपको दिए भाई, आपको दो दो लेटर्स, दो दो डिजिट्स, दो दो डिजिट्स का एक नंबर बनाना है, तो मैं एक नंबर वन टू लूँगा ट्वेल्व, ठीक है। पहले मैं वन को सिलेक्ट करूंगा, बाद में टू को। अगर मैंने टू को पहले सिलेक्ट किया है, बाद में वन को सिलेक्ट कर लिया, ये ट्वेल्व आ गया, ये ट्वेंटी वन आ गया, तो ये दो डिफरेंट नंबर्स हैं। तो यहाँ पे सिलेक्शन मैटर करती है, पहले किसको प्रेफरेंस दे रहे हैं आप, वन को, बाद में टू को। जब अगर पहली अगर आप पहली प्रेफरेंस टू को देंगे, बाद में वन को देंगे, तो वो डिफरेंट नंबर आ रहा है। जब ये सिलेक्शन, जिसको बोलते हैं सिलेक्शन मैटर्स here, selection से जब डिफरेंट चीज़ें निकलेगी ना, जो आप आर्डर दे रहे हैं ना, पोजीशन दे रहे हो वन को और यहाँ पे वन को दूसरी पोजीशन दे रहे हो, यहाँ वन को पहली पोजीशन दे रहे हो, तो इससे डिफरेंट चीज़ें निकलती है। एक आपका नंबर ट्वेल्व आ गया, दूसरा ट्वेंटी वन, ये डिफरेंट चीज़ें हैं ना, क्योंकि यहाँ पे टीम की बात नहीं रही, तो ये दो डिफरेंट नंबर्स हैं, तो यहाँ पे selection, order of selection matters. अगर आप पोजीशन ऑफ एलिमेंट्स चेंज करेंगे ना तो ये डिफरेंट एक चीज़ आएगी, तो जब ये दूसरी डिफरेंट चीज़ आएगी ना तो उस टाइम उसको बोलते हैं परम्यूटेशन। तो यहाँ पे आपको दिमाग में ये दिमाग ख्याल रखना है भाई, इस टर इस टाइम हम चेंज नहीं कर सकते हैं एलिमेंट्स का ऑर्डर, अगर हमने चेंज किया वो एक और चीज़ आएगी, तो उस टाइम इसको बोलते हैं परम्यूटेशन। तो यहाँ से आपको परम्यूटेशन निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब आते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने देखो, यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल में क्या किया, पहले ये तो होगी डिफिनेशन, ये यहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं करता है, लेकिन ये फार्मूला है एनसीआर की। तो एनसीआर और एनपीआर में क्या फ़र्क है? एनसी एनपीआर जब मैंने आपको बताया था भाई NPR permutation of n taken r at a time, तो उस टाइम मैंने बोला था ये एन फैक्टोरियल होता है और नीचे दोनों की difference n minus r factorial, ठीक है, ये होगी परम्यूटेशन। लेकिन कॉम्बिनेशन में ये जो आर है ना, इसको हम डिवाइड करते हैं आर फैक्टोरियल, बस इतना ज़्यादा आता है यहाँ से, देख लो एन फैक्टोरियल ऊपर एन माइनस आर फैक्टोरियल वही, लेकिन एडिशन में आता है आर फैक्टोरियल नीचे, ठीक है। तो ये एक्चुअली कॉम्बिनेशन ही, परम्यूटेशन ही होती है, ये यहाँ तक ये परम्यूटेशन ही है और उसके नीचे डिवाइड करेंगे आर फैक्टोरियल, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन कहाँ से निकलती है, परम्यूटेशन से। तो इस तरह आप लिख सकते हैं ना भाई, परमिट ये जो कॉम्बिनेशन है ये हम निकाल सकते हैं परमुटेशन से, ऐसे एन पी आर परमुटेशन से निकाल सकते हैं, ठीक है। परमुटेशन से निकालेंगे तो नीचे आएगा आर फैक्टोरियल इस तरह, ठीक है। तो इसको हम क्रॉस करेंगे तो ये इसके साथ मल्टीपल होगा, ये इसके साथ मल्टीपल होगा, तो वो आएगा R factorial into N C R is equal to N P R. तो ये वाला मैंने यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे देख लो, ए, जब ये क्रॉस मल्टीपल करके ये वाली रिलेशन यहाँ से मिलती है। फैक्ट परमुटेशन और कॉम्बिनेशन के दरमियान जो रिलेशन है that is given by this thing. N P R permutation में ज़्यादा होती है। देखो एक और चीज़ आप याद रखनी, देखो जब हम कॉम्बिनेशन करेंगे ना, अगर हम तीन चीज़ों की कॉम्बिनेशन करेंगे और उन्हीं तीन चीज़ों की परमुटेशन करेंगे तो परमुटेशन ज़्यादा आती है और कॉम्बिनेशन कम आती है। और इसलिए मैंने परमुटेशन को कॉम्बिनेशन को मल्टीपल किया आर फैक्टोरियल से, तो फिर तब जाके ये बनता है किसके बराबर, कॉम्बिनेशन सॉरी परमुटेशन के बराबर। तो ये बात याद रख लेना, ये मैंने कहीं पे नहीं लिखी है, ऐसे याद रखना, परमुटेशन ज़्यादा होती है इन कंपैरिजन टू कॉम्बिनेशन, ठीक है। लेकिन उस उस time permutation of three objects and combination of three objects, objects same होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो, मैंने एग्जांपल दिया फोर लेटर्स को, आ, मैंने फोर लेटर्स लिए यहाँ पे ए बी सी डी, इनको इनकी परमुटेशन हमने पहले भी बनाई है। हम क्या करेंगे, परमुटेशन यहाँ पे taken two at a time, दो दो को ए, एक साथ मिला के, तो वो फार्मूला क्या आती है फोर पी टू, तो वो इस तरह आती है। दो दो को कंबाइन करना है, आपके पास चार लेटर्स हैं, एक इस्तेमाल कर दिया तो दूसरे के पास बचेंगे तीन ऑप्शन, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, तो ट्वेल्व आएंगी यहाँ से। देख लो मैंने यहाँ पे सारे लिख लिए ए बी बी ए एक, क्योंकि यहाँ पे आर्डर मैटर नहीं करेगा, A B and B A different permutation होंगी, ए सी सी ए में लिखा ए डी डी ए, तो सार सारे लिखने के बाद ये ट्वेल्व आएंगी। लेकिन कॉम्बिनेशन में क्या होगा, A B and B A एक ही आएगी, इसलिए मैंने ए बी ए को एक बार लिखा, ए सी सी ए एक आएगी तो इसलिए मैंने एक बार लिखा, ए डी डी ए एक बार आएगी, तो इस तरह से ये छः बनेगी यहाँ से कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन कम आ रही है, परमुटेशन ज़्यादा आ रही है। देखो परमुटेशन हमारी ट्वेल्व आ गई और कॉम्बिनेशन हमारी खाली छः आ गई, ठीक है। तो ये आप याद रख लेना, combination always less than permutation when we take same number of objects, ठीक है। तो यहाँ से देख लो, यहाँ पे मैंने देखो, यहाँ पे मैंने लिखा एक नोट लिखा है, in case of combination A B and B A are same, ठीक है। कॉम्बिनेशन में A B and B A same होता है, वो मैंने अभी बोला। However A B and B are different, ये डिफरेंट कब होती है, जब हम परमुटेशन कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने कुछ नोट्स लिखे, अभी मैंने एक फार्मूला डिराइव कर ली, N P R is equal to R factorial into N C R. तो परमुटेशन किसके बराबर होती है, कॉम्बिनेशन के बराबर, लेकिन कॉम्बिनेशन को आर फैक्टोरियल मल्टीपल करना होता है। ये आर फैक्टोरियल कहाँ से आ गया, taken R at a time. इसका मतलब हो गया कितने को आप कंबाइन कर रहे हो, आपके पास चार लेटर्स हैं, तीन तीन का, तीन तीन का आप एक लेटर बना रहे हो, ठीक है, तीन तीन का आप एक वर्ड बना रहे हो, चार लेटर्स टोटल है, तीन तीन का वर्ड बना रहे हो, तो इसको बोलते हैं taken three at a time. Means यहाँ पे ये आर यही होता है जब हम लेंगे three at a time, four at a time, whatever. तो यहाँ से देख लो, ये हमें एक और रिमार्क लिख ला, N C zero is equal to N C N is equal to one, ये हम आगे करेंगे नेक्स्ट पेज पे। देखो यहाँ से मैंने देखो यहाँ से एक सिंप्लीफिकेशन दी है मैंने, क्या सिंप्लीफिकेशन दी है?
देखो क्या सिंपल है, हम एक एग्जाम्पल ढूंढे, एक प्रॉब्लम से ढूंढेंगे कॉम्बिनेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं। जिस तरह मैंने परम्यूटेशन बोला उस तरह देखो यह सिक्स सी थ्री, ठीक है, जैसे कि ऊपर मैंने फार्मूला लिखा एन सी आर किसके बराबर होता है, तो सिक्स सी थ्री किसके बराबर होगा। देखो भाई ये जो ऊपर वाला होता है इसका फैक्टोरियल लिखा, नीचे क्या करना है इनकी डिफरेंस ले लो सिक्स माइनस थ्री, और नीचे क्या था और थ्री, वो उसके ये एडिशन में आता है कॉम्बिनेशन में थ्री फैक्टोरियल, ये यहाँ पे थ्री आर के बराबर थ्री है, यहाँ पे आर थ्री के बराबर तो थ्री फैक्टोरियल हमने यहाँ से देख लिया, ये six factorial six minus three three factorial, ठीक है। तो फैक्टोरियल को आप आता है खोलना, तो सिक्स फैक्टोरियल को हम लेंगे थ्री फैक्टोरियल तक, six into five into four into three factorial पे स्टॉप किया, क्योंकि यहाँ से देख लो यहाँ से एक थ्री फैक्टोरियल आएगा तो एक एक थ्री फैक्टोरियल मैंने ऐसे रखा और दूसरा थ्री फैक्टोरियल मैंने उसको ओपन कर दिया थ्री इंटू टू, तो ये three factorial three factorial cancel, तो ऊपर मैंने थ्री टू ज़ार इनके इनको अगर मल्टीपल करेंगे तो सिक्स बनेगा, यहाँ से सिक्स कट किया, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, ट्वेंटी आंसर आएगा। ये आगे हमें भी करना, ठीक है, एक जस्टिफिकेशन दी मैंने आपको कैसे कैलकुलेट करते हैं कॉम्बिनेशन को, ठीक है। ज़रा एक और करते हैं, ठीक है। यहाँ से देखो फोर, ये फोर सी टू, इसको देखते हैं यहाँ पे कितने आए थे, छः, क्या ये छः आएंगे देखेंगे। Four C two, four C two किसके बराबर आएगा, फोर फैक्टोरियल, नीचे ये दो है इसका फैक्टोरियल और इनकी डिफरेंस फोर माइनस टू हो गया टू फैक्टोरियल, तो फोर फैक्टोरियल को ओपन करेंगे four into three into two factorial, यहाँ पे नीचे एक दो फैक्टोरियल यहाँ से है, ये दो फैक्टोरियल जो है इसको ओपन करेंगे two into one, two factorial two factorial goes, two one ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, यहाँ पे बचा टू इंटू थ्री हो गया सिक्स, तो सिक्स यहाँ से देख लो सिक्स कॉम्बिनेशन आ रही है, ठीक है। तो I hope it is clear. चलो अब देखो कॉम्बिनेशन पे बहुत सारी फार्मूलाज है, बहुत सारी important formulas you have to remember, these are the shortcuts मैंने आपके लिए बनाई है यहाँ पे। तो इनको प्रूफ भी मैंने किया, लेकिन आपको प्रूफ याद नहीं रखना है भाई, आपको खाली याद रखना है। N C zero N C N दोनों वन के बराबर होते हैं। इसका मतलब हो गया अगर आपके पास एट नंबर्स है, इनको कंबाइन करना है ज़ीरो एट अ टाइम, जब भी आप कॉम्बिनेशन में नीचे ज़ीरो देखोगे तो वन के बराबर आता है, या इस तरह देखोगे एट सी एट ऊपर ये यहाँ और यहाँ सेम देखोगे तब भी वन, दोनों सूरतों में वन के बराबर होता है। यहाँ पे देख लो एन सी एन सेम है ना, एन ऊपर भी नीचे भी, एन सी ज़ीरो नीचे ज़ीरो। अब दो चीज़ें याद रखना, अगर ऊपर और नीचे सेम आ गया, combination of n taken n at a time same आ रहा है ना, combination of n taken zero आ गया तो दोनों में ये वन के बराबर होता है। तो यहाँ से मैंने एक थोड़ी सी सिंप्लीफिकेशन दिया है कैसे ये होता है इसके बराबर, तो कर सकते हैं हम। देखो अगर हम एज पर द रूल्स जिस तरह कॉम्बिनेशन हम ओपन करते हैं, अगर हम उसी तरह लेंगे एन सी ज़ीरो को, एन सी ज़ीरो बाई देख लो, तो फार्मूला क्या है, फार्मूला कुछ इस तरह से है भाई, आप जो ऊपर वाला है हमारा एन तो इसका फैक्टोरियल ले लो, ठीक है, नीचे क्या करना है भाई, इनकी डिफरेंस पहले ज़ीरो फैक्टोरियल लेंगे, क्योंकि ज़ीरो नीचे उसका भी ये ज़ीरो जो नीचे होता है ना आर, वो फैक्टोरियल भी लेते हैं मल्टीपल में, इनटू इनकी डिफरेंस ले लो एन माइनस ज़ीरो, एन में से ज़ीरो निकाला तो एन फैक्टोरियल आएगा ना, एन माइनस ज़ीरो यहाँ पे मैंने लिखा एन माइनस ज़ीरो और ज़ीरो फैक्टोरियल। फिर क्या क्या है मैंने एन फैक्टोरियल का ऐसे रखा, एन माइनस ज़ीरो हो गया एन फैक्टोरियल, ज़ीरो फैक्टोरियल। अब देख लो ये n factorial n factorial cancel, ऊपर क्या बचा वन, ज़ीरो फैक्टोरियल होता है वन के बराबर, one upon one is one. तो इस तरह मैंने यहाँ से निकाला, ठीक है। इस तरह आप निकाल सकते हैं एन सी एन। ज़रा एन सी एन को देखते हैं, इस वाले को देखते हैं एन सी एन को, एन सी एन तो इसके ऊपर एन फैक्टोरियल है, नीचे भी एन है तो एन फैक्टोरियल आएगा, और इनकी डिफरेंस, इनकी difference n minus n, n minus n क्या हो गया ज़ीरो आएगा। पहले लिखेंगे आपके लिए, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। तो ये n factorial n factorial goes, ऊपर बचा one, n minus n zero, नीचे ज़ीरो आ गया, और फैक्टोरियल साथ में ज़ीरो फैक्टोरियल होता है वन के बराबर, one upon one is equal to one, ठीक है। बात यह समझना मेरी, ठीक है। अब देख लो, <clears throat> अब आपने पहले रिमार्क एक सीख लिया, एक तो फार्मूला आपको मैंने दे दी कैसे एक्सपेंड करना है, ऊपर वाला जो होता है उसका फैक्टोरियल, नीचे जो होता है उसका फैक्टोरियल डिवाइड में लेना है, और दोनों की डिफरेंस, ऊपर वाले और नीचे वाले की डिफरेंस लेंगे तो वो नीचे डिवाइड होती है, ठीक है। ये याद रखने ना, ये कॉम्बिनेशन की फार्मूला है। लेकिन एक और उसके बाद मैंने एक पॉइंट बताया, अगर नीचे कॉम्बिनेशन में जीरो आ गया तो वन के बराबर, अगर दोनों ऊपर और नीचे दोनों यहाँ पे एन सी एन आ गया इस तरह का आ गया, या एट सी एट आ गया, seven C seven, four C four, three C three, ऐसा कुछ आ गया तो उस तरह उस टाइम भी ये वन के बराबर होगा। लेकिन अगर अब इस तरह आ गया एन सी वन नीचे वन आ गया, ठीक है, और यहाँ पे मैंने लिखा एन माइनस वन, या इससे ऊपर वाले से एक छोटा एक कम, इस तरह हो सकता है क्वेश्चन। देख लो किस तरह हो सकता है क्वेश्चन। अगर आपका टेन आ गया, मान लो टेन सी वन, यहाँ पे एक आ गया, तो ये वाला देख लेना नीचे एक है, ठीक है। तो जब भी ये आएगा ना एक नीचे, तो ऊपर वाला जो होता है वो आंसर होगा, सीधे टेन ऊपर आंसर। या अगर कुछ इस तरह से आ गया टेन सी नाइन, अगर इससे एक नीचे आ गया, यहाँ पे नाइन है ना, ये इससे एक कम है, तो अगर नीचे दो ऑप्शन, दो सूरतें हैं, एक नीचे वन आ गया उस टाइम आंसर ऊपर वाला होता है, अगर नीचे आ गया कुछ भी आ गया नीचे, लेकिन आपको ये देखना है क्या नीचे वाला एक कम है, एक कम है, एक कम मतलब हो गया ऊपर क्या है टेन, टेन में से एक निकाला तो नाइन बचे, है ना, एक की डिफरेंस है ना। अगर ऊपर और नीचे की डिफरेंस वन रह गई तो उस टाइम भी ऊपर ही आंसर आता है, ऊपर वाला, या that means ten ही आएगा आंसर, ठीक है। ये ऊपर मीन्स जब मैं बोलता ना ऊपर वाला ये ये होता है एन जो ऊपर है, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो नीचे नाइन था, डिफरेंस एक थी, तो ये वाला आंसर डायरेक्टली। तो आपने ये एक कंसेप्ट सीख लिया भाई। अगर ऊपर एन आ गया नीचे वन आ गया तो एन ऊपर ही आंसर आता है, जो एन होगा वही आंसर आएगा। अगर ऊपर और नीचे की डिफरेंस वन होगी तो जो जो ऊपर होगा वही आंसर आएगा एन, ठीक है। इसका मैंने यहाँ पे थोड़ा सा प्रूफ दे दिया, इसको हम कैसे निकाल सकते हैं, लेकिन ये प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ से देख लो एन सी वन मैंने ले लिया। अब ज़रूरत नहीं आपको प्रूफ करने की, मैं फिर भी आपको अगर किसी को शौक होगा समझने के लिए तो वो कर सकता है ऐसे। एन फैक्टोरियल नीचे क्या होता है, इनकी difference n minus one factorial और नीचे वन है और वन फैक्टर, क्योंकि कॉम्बिनेशन की फार्मूला क्या है, यही ना फार्मूला, एक तो इनकी डिफरेंस डिवाइड कर लो, एक ये नीचे है ना वन, वो फैक्टोरियल डिवाइड कर लो। तो एन फैक्टोरियल की मैंने रेकरेंस फार्मूला आपको पहले ही बता दी। अगर एन फैक्टोरियल होगा इसको हम एक्सपेंड कर सकते हैं एन, उसके बाद n minus one, n minus two, आपकी मर्जी कहाँ तक ले जाओगे, वन तक लेना है। लेकिन मैं क्या करता हूँ, एन फैक्टोरियल को मैंने क्या किया, एन लिख ला, एन लिखा यहाँ पे, तो फिर उसके बाद क्या किया मैंने, इसमें से एक काम कर दिया तो एन माइनस वन फैक्टोरियल यहीं पे स्टॉप कर लिया, ठीक है। क्यों स्टॉप कर लिया, क्योंकि नीचे भी एन माइनस वन फैक्टोरियल है तो वो ऐसे रखा मैंने, वन फैक्टोरियल इज वन, ये n minus one factorial, n minus one factorial cancel, ऊपर क्या बचा n upon one, n upon one is n, तो इस तरह ये एन आंसर आ गया। तो इस तरह ये n minus n minus one भी यहाँ पे मैंने किया एन फैक्टोरियल, यहाँ पे इनकी डिफरेंस यानी एन, देखो मैंने क्या किया n minus n minus one, इनकी डिफरेंस इस तरह करेंगे। ऊपर क्या था एन, तो मैंने यहाँ पे लिखा, नीचे एन माइनस वन, तो यहाँ पे मैं बाद में इनकी डिफरेंस कर रहा हूँ, ये आ गया माइनस एन, माइनस माइनस हो गया प्लस, क्योंकि ब्रैकेट का मतलब हो गया ये दोनों, ये जो बाहर है ना माइनस, ये दोनों को है, ये एन को भी माइनस है मैंने लिखा, ये माइनस वन को भी तो माइनस वन प्लस बन गए, तो ये नीचे वन फैक्टोरियल आएगा। यहाँ से ये मैंने सिंप्लीफाई करके यहाँ पे वन फैक्टोरियल लिख लिया, और ये एन माइनस वन है, फिर से वही एन फैक्टोरियल को n into n minus one factorial, ये और ये गया, बचा ऊपर एन। तो ये एक छोटा सा प्रूफ दिया मैंने इनको, याद नहीं रखना है आपको कैसे करना है प्रूफ, बट इससे ये भी आपको ये थोड़ी सी जानकारी हो गई होगी कि एक्सपेंड कैसे करते हैं, थोड़ी सी आपको उसको बोलते हैं एक्सपीरियंस हो जाएगी how to expand the combination, formula for combination, ठीक है। चलो एक और फार्मूला है अब, ठीक है। अब तब आपने सीख लिया क्या, अगर जीरो नीचे आ गया तो ऊपर आंसर, अगर ऊपर और नीचे सेम एन अपॉन एन आ गया तो एन आंसर, अगर एन सी वन आ गया तो ऊपर वाला आंसर एन, सॉरी सॉरी अगर एन सी जीरो आ गया तो वन आंसर, अगर एन सी एन आ गया सेम आ गया तो वन आंसर, अगर एन सी वन आ गया तो ऊपर का क्या है एन, एन आंसर, अगर n C n minus one एक काम आ गया तो ऊपर जो था वो एन वही आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो वेरी इंपॉर्टेंट मैंने इसको बोल दिया, क्यों मैंने इसको बोल इंपॉर्टेंट लिखा, देखो इससे बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी हमारी, ठीक है। N C R is equal to n C n minus r, अब बात समझना, N C R is equal to n C n minus r, ठीक है। ये बाइनोमियल थ्योरम में हमें ज़रूरत पड़ेगी आगे जब हम सिमेट्रिक कोएफिशिएंट्स पढ़ेंगे, ठीक है। तो <clears throat> ज़रा इसको देखते हैं ये क्या है एक्चुअली। एन सी आर ये बोलता है ये एन और एन सेम, यहाँ पे आर और यहाँ पे इनकी डिफरेंस एन माइनस आर, ये ये बोलता है ये दोनों बराबर है, बीच में मैंने इक्वलिटी डाल दी ना, ये बराबर है, तो इसका मतलब इस तरह हो गया सेवन सी थ्री अगर मैं लूँगा, सेवन सी, ये बोलता है ये इसके बराबर है सेवन सी, इनकी डिफरेंस कितनी है भाई फोर, ये बोलता है ये दोनों बराबर है और ये आपको याद रखना है। तो seven C three is equal seven, तो इस तरह आप ये भी कह सकते हैं ना, आप ये खुद बोल सकते हैं five C two, five C sorry eight C two मैंने लिया, एट सी टू किसके बराबर होगा एट सी सिक्स, क्यों, क्योंकि एट में से दो निकाले तो सिक्स, तो जब हम यहाँ पे दूसरी बार इनकी डिफरेंस लेंगे तो वो दोनों सेम आते हैं, ये यही फार्मूला बोलती है, ठीक है। जहाँ पे मैंने लिखा five C three is equal to five C five minus three कितना आएगा टू, सेवन सी फोर किसके बराबर आएगा seven C three, seven C two किसके बराबर सेवन सी फाइव, क्योंकि डिफरेंस यहाँ पे करो वो नीचे लिख रहा हूँ, तो ये एक और फार्मूला होगी, ठीक है। आगे देखते हैं, अब देख लो यहाँ पे मैंने लिखा N C two is equal to N C N minus two is equal to N into N minus one by two, ये मैंने कुछ एक्सपेंड किया है। अगर देखो अब हम देखो एक एक करके मैं सबको देख रहा हूँ। पहले मैंने ज़ीरो लिया एन सी ज़ीरो तो वन के बराबर आएगा, फिर मैंने एन सी वन लिया तो एन के बराबर। अब बोलता अगर मैंने टू लिया, क्योंकि इससे आपकी जो सिंप्लीफिकेशन होगी ना वो आसान होगी आगे, ठीक है। आपको ये अगर शॉर्टकट से याद रहेंगे तो हमें बाद में जब ऑब्जेक्टिव सॉल्व करेंगे ना तो आप डायरेक्टली इनको सब सबस्टिट्यूट करोगे, एक्सपेंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो टाइम बचेगा आपका। तो N C two, N C two किसके बराबर होता है, ये बोलता है N into N minus one upon two, ये इस तरह बोलता है N into N minus one upon two. अगर याद भी नहीं रहा कोई बात नहीं, क्योंकि हमारे पास जनरल फार्मूला है उससे भी इस्तेमाल कर सक करेंगे तो आंसर आएगा, ठीक है। <clears throat> इसको इसके बाद मैंने लिखा N C two is equal to N C N minus two, वो कैसे, अभी मैंने ऊपर बोला भाई हम इस तरह लिख सकते हैं एन सी टू और ये किसके बराबर होगा एन सी, इनकी डिफरेंस क्या आ गई एन माइनस टू, क्योंकि ऊपर वाले फार्मूला एन सी टू, इसलिए मैंने ये भी लिखा, ये दोनों इसके बराबर आएंगे N into N minus one upon two. तो एक्सप्लेनेशन यहाँ से मैंने दी है, एक्सप्लेन इस तरह करेंगे हम, ठीक है। ज़रा देखते हैं एक्सप्लेनेशन, तो देखो क्या एक्सप्लेनेशन क्या है। N C two, N C two का मतलब हो गया एन फैक्टोरियल, बात समझना, नीचे टू है टू फैक्टोरियल, और इनकी डिफरेंस भी लिखते हैं नीचे एन माइनस टू फैक्टोरियल, ठीक है, बात समझ रहे हैं ना। देखो अब नीचे एन माइनस टू फैक्टोरियल, तो इस एन फैक्टोरियल को हम एक्सप्लेन करेंगे कहां तक, एन माइनस टू तक, ये आपको याद है और ऑलरेडी मैंने ये बताया परमुटेशन में एन, उसके बाद आएगा N minus one my dear, उसके बाद आएगा एन माइनस टू, एक एक काम करते जाएंगे करते जाएंगे वन तक ले जाएंगे, लेकिन वन तक नहीं ले जाएंगे, हमारे पास नीचे एन माइनस टू है इसलिए मैंने एन माइनस टू पे स्टॉप किया। यहाँ पे टू फैक्टोरियल हो गया टू और एक और नीचे है एन माइनस टू ऊपर, यहाँ से देख लो ये टू फैक्टोरियल, ये एन माइनस टू ऐसे लिखा, N minus two factorial, N minus two factorial, N minus two factorial goes, क्या बचा N into N minus two divided by two, यही तो आंसर आ रहा है ना। ये मैंने यहाँ से एक्सप्लेन किया है, या मैं सारा नोट किया है, ठीक है। यहाँ से मैंने एक्सप्लेन किया, इससे ये आसान होगा आपको। एक और चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने लिखी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दो चीज़ें अब तक मैंने इंपॉर्टेंट लिखी, एक लिख ली ये सेवन सी टू, तो सेवन सी किसके बराबर, इनकी डिफरेंस सेवन सी फाइव, ठीक है। ये आपको याद रखना है, this very important shortcut. एक और मैंने लिखी, देखो यहाँ पे आप पहले देख लो क्या सिमेट्री आ रही है। यहाँ पे देख लो ऊपर एन, यहाँ पे भी एन, बीच में प्लस है। अभी तक प्लस पे कोई प्रॉब्लम नहीं की मैंने, कॉम्बिनेशन को अभी प्लस नहीं किया, लेकिन एक वाली ये है, बीच में प्लस, ऊपर सेम एन एन, नीचे यहाँ पे आर और यहाँ से एक छोटा काम। तो ये आप याद रख लेना किस तरह हो रहा है ना। ये आर है, मान लो ये सेवन है, तो यहाँ से एक काम नीचे एक काम सेवन, ये सिक्स होगा। ये बोलता है ये किसके बराबर है, ये यहाँ पे N plus one C R के बराबर है। ये जो ऊपर यहाँ पे एन था, यहाँ पे एन था, ये सेम था, उसमें से एक ऐड कर लो एन प्लस वन, और नीचे जो आर था और आर माइनस वन था, इसमें बड़ा कौन है, आर है, बड़ा है आर माइनस वन, आर बड़ा है तो आर लिख लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह आपको याद रखना है भाई। अगर आपके पास कुछ इस तरह से आ गया N C R plus N C R minus one is equal to, ये मैं फार्मूला लिख रहा हूँ, ये और ये सेम आना चाहिए, आ गया ना। तो जब ये सेम आ गया, ऊपर एन प्लस वन बनेगा, ये इज इक्वल टू में आएगा एन प्लस वन कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आर, यहाँ पे आर माइनस वन, अब किसको लेंगे नीचे, आर माइनस वन को, आर को, बड़े वाला, बड़ा वाला आर है तो ये इस तरह आएगा आर, ठीक है। ज़रा एक एग्जाम्पल देते हैं। यहाँ पे अगर हम इस तरह लेंगे एट सी फाइव प्लस, बीच में क्योंकि फार्मूला में प्लस है, फिर से एट लेना ऊपर ज़रूरी है क्योंकि सेम आना चाहिए ना, यहाँ पे भी एन, यहाँ पे भी एन, तो यहाँ पे इससे एक कम आना चाहिए, आर फाइव ले लिया, इसे एक कम आना चाहिए। तो अगर इस तरह की अगर आपकी प्रॉब्लम है, जो आपकी जो आपका क्वेश्चन होगा ना, अगर इस तरह का होगा भाई, इस ज़रा इसको कैलकुलेट करेंगे तो पहले देखिए क्या फार्मूला इस्तेमाल हो रही है यहाँ पे, क्या कोई शॉर्टकट इस्तेमाल होगा। अगर देखो मैंने ये शॉर्टकट ये बोल दिया, पहले इसको देखना है क्या अप्लाई होगा, एट एंड एट सेम है ना, जब एट सेम है तो नीचे यहाँ पे भी देखना है, ये भी कंडीशन यहाँ पे एक ये छोटा होना चाहिए, है फाइव, एक उससे कम हो गया फोर, तो आंसर किसके बराबर आता है, ऊपर जो था एट उसको एक ऐड कर लो नाइन, नीचे बड़ा कौन है फाइव है, फोर फाइव है बड़ा, तो ये आंसर आएगा इस तरह। तो यही ये एक्सप्लेनेशन होगी इस फार्मूला की। यहाँ से देख लो eight C three eight C two, तो एट एट सेम, तो यहाँ पे एट प्लस वन आएगा तो नाइन आएगा वो, ठीक है नाइन आएगा, तो ये आएगा नाइन। यहाँ पे बड़ छो बड़ा बड़ा कौन है थ्री, लिख लिया मैंने थ्री यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे भी देख लो नाइन नाइन सेम, तो यहाँ से एक ऐड होगा तो टेन आता है। फिर ये नीचे में लिख लेना, हमें कौन सा वाला लिखना है, बड़ा वाला लिखना है, और ये तभी फार्मूला वाला जब बीच में प्लस है तो प्लस भी है, तो यहाँ पे मैंने लिख लिया इस तरह, ये इसके बराबर आएगी, ठीक है।
फाइनली हम इस लेक्चर को एक और शॉर्टकट से कंक्लूड करने जा रहे हैं, वो ये है, अगर आपके पास दो कॉम्बिनेशन सेम आ रही है, N A is equal to N C B, अगर आपके पास दो कॉम्बिनेशन सेम आ रही है, हो सकता है क्योंकि हमारे पास ये ये कॉम्बिनेशन कभी सेम आ सकती है, इस तरह आ सकती है, जिससे मैंने बोला सेवन सी थ्री ये किसके बराबर होगा, सेवन सी इनकी difference seven C five, seven C four, क्योंकि इनकी डिफरेंस देखो यहाँ पे देख लो ये सेवन सेवन सेम, ठीक है, क्या ये और ये भी सेम है? नहीं, लेकिन इनके दरमियान एक रिलेशन है। देखो क्या फोर प्लस थ्री अगर इनको हम ऐड करेंगे तो वही सेवन के बराबर आएगा। तो यही मैंने लिखा, अगर दो कॉम्बिनेशन बराबर है, या तो ये यहाँ पे ए और बी ये दोनों सेम आना चाहिए, यहाँ पे मैंने लिखा सेवन सी थ्री, ये भी सेवन सी थ्री होना चाहिए। अगर ये ऐसा कुछ नहीं है, कोई और चीज़ है, तो इनका ऐड होना चाहिए सेवन के बराबर जो ऊपर है। इसलिए मैंने लिखा अगर ए के बराबर है तो ठीक यहाँ पे, अगर बराबर नहीं है तो इनका ऐड किसके बराबर आना चाहिए, जो ऊपर है एन इसके बराबर, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा लेक्चर एंड हो रहा है। फाइनल कंक्लूड करेंगे, एक एग्जाम्पल मैंने इस पे दे दी है, किस पे दे दी मैंने, इस पे एक एग्जाम्पल दे दी आपको। देखो क्या बोलता है, N C nine is equal to N C eight, ये बोलता है एन का इसका वैल्यू ढूंढ लो। तो हमें पहले एन का वैल्यू चाहिए। देखो ये नाइन और एट बराबर है ही नहीं, लेकिन मैंने ये भी बोला जब दो कॉम्बिनेशन बराबर होती है ना, या ये नीचे जो है ना सफिक्सेस, इनको सफिक्सेस भी कह सकते हैं हम, नाइन यहाँ पे एट ये बराबर है ना, तो ये वाला नहीं होगा होल्ड। तो फिर क्या होगा, ए प्लस बी इनका सम एन के बराबर होना चाहिए। तो इनका सम हो गया एन इज इक्वल टू इनका सम नाइन प्लस एट, क्योंकि ऊपर एन है ना, तो एन किसके बराबर आ गया सेवनटीन। तो अब आपके पास आंसर आ गया फाइंड एन। इस तरह के ऑब्जेक्टिव आ सकते हैं और गारंटी भी है, इतने ही सिंपल आएंगे objective. N is equal to seventeen, तो यहाँ से आपको मिला एन इज इक्वल टू सेवनटीन, इनका ऐड। अब ये निकालना है एन सी सेवनटीन। अब ये मैंने एडिशनल में आपको परेशानी डाल दी है, एन सी सेवनटीन निकालो, तो निकालेंगे एन सी सेवनटीन। एन कितना आ गया सेवनटीन, तो ऊपर सेवनटीन नीचे भी सेवनटीन, सेम आ गया ना। अभी मैंने एक और शॉर्टकट बोला, ऊपर नीचे सेम तो वन आता है, ठीक है। ये इस तरह से हम कंक्लूड करते हैं अपने इस लेक्चर को। तो भाई ये आप याद रख लेना जो आज हमने पढ़ा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स। तो फिर से हम एक रिवर्सल रिवर्स में जाएंगे, रिविजन करते करते। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे मैंने क्या बताया, अगर दो कॉम्बिनेशन बराबर होगी, या तो ये ए के ए बी बराबर होगा, अगर ये बराबर हो तो इनका सम एन के बराबर आना चाहिए। फिर यहाँ पे मैंने एक और ये वाली बोल दी, इसमें क्या क्या मैंने मैंने बोला अगर आई अगर भाई हम दो परमिट कॉम्बिनेशन को ऐड करेंगे तो वो एक शॉर्टकट से हम इनका ऐड कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उस प्रोवाइडेड कुछ कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। क्या कंडीशन, ऊपर अगर सेम आ गया तो ठीक, नीचे एक की डिफरेंस होनी चाहिए, यहाँ पे बड़ा यहाँ पे इसे एक छोटा। तो अगर कुछ इस तरह से है तो भाई ये जो ऊपर यहाँ पे आएगा इज इक्वल टू में किसके बराबर आएगा, ऊपर जो एन था उसको एक ऐड कर लो, नीचे बड़ा वाला लिख लो फाइव आर. तो <clears throat> यहाँ से एक और ऑब्जेक्टिव हो गया आपका, एक और शॉर्टकट।
मैंने बोला अगर एन सी टू करेंगे आप या N C N minus two, क्योंकि ये बराबर होगा, क्योंकि मैंने बोला अभी ये ऊपर एक और शॉर्टकट है यहाँ पे, इनकी डिफरेंस भी बराबर होती है, ए किसके बराबर, एन सी टू आएगा किसके बराबर, N C N minus two, क्योंकि मैं बार बार लिखता हूँ seven C four is equal to seven C किसके बराबर होगा, इनकी डिफरेंस सेवन सी थ्री, इसलिए मैंने लिखा एन सी टी टू होगा किसके बराबर, एन सी इनकी डिफरेंस एन और टू की डिफरेंस है एन माइनस टू, तो ये दोनों बराबर किसके बराबर आएंगे, N into N minus one by two. ये श-, ये आप याद रख लेना, क्योंकि जब भी नीचे टू होगा ना तो आप ये, ये देख लेना N into N minus two. तो <clears throat> इसको हम इस तरह भी एक्सप्लेन कर सकते हैं भाई, अगर आपके पास आ गया एट, ए, अगर इस तरह आ गया एट सी टू, तो नीचे टू है तो बोलेंगे सर ने कोई शॉर्टकट बोला था, हाँ क्या था, A N into N minus one, eight into eight minus one, short में eight into N minus divide by two, two four jar, eight में से एक निकाला सात, सात चुकी अट्ठाईस, तो अट्ठाईस आ गया आंसर। तो इस तरह हम इस शॉर्टकट का अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> इससे ऊपर मैंने एक और बोला है डिफरेंस वाली, एन सी आर इस किसके बराबर, N C N minus R, इनकी डिफरेंस, तो इसे मैंने इस तरह बोला seven C two is equal to seven C five, इनकी डिफरेंस सेवन सी फाइव, ये हो गया इसका शॉर्टकट, ये भी आपको याद रखना। और पहले मैंने बोला अगर कॉम्बिनेशन ऑफ वन आ गई या एक इससे कम आ गया तो ऊपर क्या है एन, वही आंसर आएगा। ऐसे एट सी वन तो क्या आएगा आंसर एट, या ट्वेल्व सी अलेवन, एक की डिफरेंस है ना यहाँ और यहाँ, तो वो भी ट्वेल्व के बराबर आएगा। <clears throat> तो पहला जो शॉर्टकट था उसमें ये फार्मूला जो थी उसमें एन सी ज़ीरो, नीचे अगर कंबाइन करेंगे ज़ीरो को या एन और एन सेम आएगा ऊपर नीचे, तो उस टाइम ये वन के बराबर होता है, ठीक है। I hope my dear students आज आपने जो लेक्चर मैंने दिया आपने एंजॉय किया होगा। थैंक्स। <clears throat> नेक्स्ट लेक्चर में हम इस पे प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है, बने रहना। थैंक्स।